हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज हम पढ़ेंगे history of Kashmir के बारे में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे sources of Kashmir history. इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स को रीड करेंगे जो history of Kashmir पे बहुत इंपॉर्टेंट है। बुक्स और ऑथर्स के नाम हम रीड करेंगे। पहली बुक है नीलमत पुराना, जिसके राइटर अननोन है। सेकंड बुक है राजतरंगिनी, जिसे कल्हाना जी ने लिखा है। थर्ड बुक है तवारीख Kashmir, जिसे मलिक हैदर ने लिखा है। फोर्थ बुक है वक्त Kashmir, जिसे ख्वाजा मोहम्मद ने लिखा है। उसके बाद तारीख़ हसन को पीर हसन शाह ने लिखा है। मुख्तसर तारीख़ Kashmir को बीरबल कचरू ने लिखा है। ज़फ़रनामा को शरीफुद्दीन यज़दी ने लिखा है और वैली ऑफ Kashmir को सर वॉल्टर लॉरेंस ने लिखा है। Land of Lamas was written by Alexander Cunningham. अब हम एक एक करके इन बुक्स को डिस्कस करेंगे। तो पहली बुक है नीलमत पुराना। नीलमत पुराना को अर्लीस्ट नोन टेक्स्ट कहा गया है Kashmir का। ये हमें राजतरंगिनी इरा के बारे में बताती है। अकॉर्डिंग टू this book, जो नागाज थे वो ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स थे Kashmir वैली के। अकॉर्डिंग टू नीलमत पुराना, ये जो वैली है ओरिजिनली एक ह्यूज लेक हुआ करती थी जिसका नाम सतीसर था। इसमें एक डिमॉन रहता था, उसका नाम जलोद बोवा था। वो लोगों को बहुत परेशान तंग करता था। जब इन सफरिंग का पता एक सेंट को लगता है जिसका नाम कश्यप ऋषि है, वो इनकी सहायता के लिए आ जाता है। After performing penance for a long time, the saint was blessed and he was able to cut the mountain near Baramulla. Penance का मतलब होता है कि उसने अपने आप को कष्ट दिया, जैसे कि पहले ज़माने में सेंट वो अपने आप को लोहे की जंजीरों से मारते थे। फिर उससे उन्हें कुछ ब्लेसिंग्स मिली जिससे वो माउंटेन को कट कर पाए बारामूला के पास, और वो जो पानी जमा था लेक में वो ड्रेन आउट हो गया। जैसे ही वो पानी ड्रेन आउट हो जाता है तो उस डिमॉन को मार दिया जाता है, क्योंकि जब तक उस लेक में पानी भरा हुआ था तो वो डिमॉन को एक वरदान था कि उसको पानी के अंदर नहीं मारा जा सकता है। जब वो पानी ड्रेन आउट हो जाता है तो उसे इजीली मार दिया जाता है। तो इस घटना के बाद इस वैली का नाम कश्यप मर या कश्यपपुरा रख दिया गया। तो इनफैक्ट the word जो Kashmir का है वो इम्प्लाई होता है लैंड desiccated फ्रॉम वाटर। का का मतलब है वाटर और shimeera का मतलब है टू desiccate. सेकंड बुक है राजतरंगिनी। राजतरंगिनी को मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स माना गया है kashmirhistory का। इसे लिखा गया है कल्हान पंडित के द्वारा, जिसे Kashmir का फर्स्ट हिस्टोरियन कहा गया है। Kalhana completed Rajatarangini in 1149 to 50 AD. During the reign of Jaisimha के टाइम पे इन्होंने ये बुक कंप्लीट करी है।
Rajatarangini means river of kings. Rajatarangini का मतलब है राजों की नदी। It chronicles the rule of the valley from earliest time from epic period of Mahabharata to the reign of Sangrama Deva. इस बुक में क्रोनोलॉजिकली ऑर्डर में शुरुआत से महाभारत के टाइम से लेके संग्रामा देवा तक पूरी हिस्ट्री लिखी गई है Kashmir की। राजतरंगिणी को ओरिजिनली Sanskrit में लिखा गया था, फिर इसको ट्रांसलेट किया था पर्शियन में मुल्ला अहमद ने। किसके टाइम पे? सुल्तान जैन उल अब्दीन के टाइम पे इसे ट्रांसलेट करा था। Stein translated Rajatarangini into English in the year 1900 में। स्टेन है, इन्होंने ट्रांसलेट किया था राजतरंगिणी को इंग्लिश में 1900 में। बुर्जहम, बुर्जहम जो है वो फर्स्ट न्यूलिथिक साइट है जिसको डिस्कवर किया था Kashmir में। ये लोकेट है बैंक ऑफ डल लेक और जबरवन हिल के पास। तवारीख़ Kashmir, तवारीख़ Kashmir को मलिक हैदर ने लिखा है, जो एक कश्मीरी नोबलमैन थे। किसके कोर्ट में? यूसुफ शाह चक के कोर्ट में। उन्होंने बताया है history of Kashmir के बारे में अर्लीस्ट टाइम से 1617 एडी। उसके बाद नेक्स्ट है वक्ते Kashmir. वक्ते Kashmir को लिखा है ख्वाजा मोहम्मद आजम कौल ने इन 1748 एडी में। इस बुक में growth of religious consciousness, social trends and literary achievements of Kashmir under Mughals के बारे में लिखा गया है। अब नेक्स्ट बुक है तारीख़ हसन। तारीख़ हसन को लिखा गया है पीर हसन शाह के द्वारा। इस बुक में comprehensive detail indigenous Persian work के बारे में बताया है जो Kashmir history में है। ये बुक डिस्क्राइब करती है history of Kashmir को अर्लीस्ट टाइम से लेके नाइनटीन सेंचुरी तक। अब नेक्स्ट बुक का नाम है मुख्तसार तारीख़ Kashmir. मुख्तसार तारीख़ Kashmir को लिखा गया है पंडित बीरबल कचरू के द्वारा। कब? 1835 में। ये हमें ब्रीफ बताती है Kashmir के बारे में under Mughals, Afghans and Sikhs rule. इसके बाद नेक्स्ट बुक का नाम है जफरनामा और तारीख़ रुश्दी। जफरनामा को लिखा है शरीफुद्दीन यज़दी ने, जो हमें रिलेशनशिप बताती है सुल्तान सिकंदर ऑफ Kashmir और तैमूर के बीच। और जो दूसरी बुक है तारीख़ रुश्दी, इसे लिखा गया है मिर्ज़ा हैदर दुगलत के द्वारा। ये हमें account of invasion of Kashmir by Mughals बताती है। अब कुछ इंपॉर्टेंट नोट है जिसमें बताया है कि दो चाइनीज पिलग्रिम्स आए थे Kashmir, ह्यून सैंग और ओकोंग। इन्होंने डिटेल अकाउंट Kashmir का किया है। तवारीख़ हिंद ऑफ अलबेरा में भी Kashmir के बारे में जिक्र किया है। वैली ऑफ Kashmir जो सर वॉल्टर लॉरेंस ने लिखी है वो भी एक इम्पॉर्टेंट बुक है जिसमें history and culture of Kashmir valley का बारे में बताया है। लैंड ऑफ लामाज जिसको अलेक्जेंडर कनिंघम ने लिखा है वो एक इम्पॉर्टेंट बुक है जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी और कल्चर ऑफ लद्दाख के बारे में लिखा है। Thank you. तो दोस्तों हमारा लेक्चर यहीं खत्म होता है। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो होगा एंशिएंट history of Kashmir.
तो हमारे चैनल से जुड़े रहें, हम जल्द से जल्द ये हिस्ट्री का पूरा सिलेबस, हिस्ट्री के हम ये सारे jkssb के टॉपिक्स कवर करा देंगे। धन्यवाद।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.